अगर आप आधार से पैसे निकालने का काम करते हैं एईप या संचालक है तो इसके लिए good news है कि easy case point के detailer ID लेके आप बिल्कुल कम खर्च में ले सकते हैं, detailer बन सकते हैं और double commission कमा सकते हैं अन्नी company के तुल्ना में कुछ लोग काते हैं कि sir हमारे पास फलाना ID है ये ID है वो ID है तो वो ID है ये ID है वो बात सही है लेकिन आपको double commission देता है easy case point जो कि बहतर commission के साथ आप easy case point के साथ जूड़के एक अधिक commission कमा सकते हैं अधिक income कर सकते हैं जी हाँ अगर आप EPS अंचालक हैं अगर आप कि अन्य company का ID चलाते हैं तो आपको पता होगा कि 3000 का withdrawal करने पे company 6 रुपिया 5 रुपिया यही देता है लेकिन easy case point company आपको 3000 के withdrawal पे 12 रुपिया का commission देता है जो 12 रुपिया commission ये अधिकतम commission है easy case point company क्यों देता है ये भी हम समझाएंगे आपको इस वीडियो में और easy case point का application को भी दिखाएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि easy case point के retailer ID के लिए आगर आप interested हैं तो आप दिएगे contact number पे शंपर कर सकते हैं मात्र 200 रुपिया में आपको ये offer price में मिलने वाला है जूकि easy case point का retailer ID का जो pricing है वो retailer ID का 1050 रुपिश एक हजार पचास रुपिश है लेकिन अभी आपको offer price में only 200 रुपिश में आपको 200 रुपिया में आप retailer बन सकते हैं easy case point का और double commission कमा सकते हैं अनी company के तुला में अब हम आपको दिखाते हैं easy case point का application कैसा है अब आप देखिए ये mobile application काफी sample है आप देख पारें काफी कम option आपको दिख रहा होगा और सारे application की तरह बहुत सारा option फाल्तू-फाल्तू service नहीं दिया गिया है इसमें कम service को दिया गिया है फाल्तू service को add नहीं किया गिया है जो retailer का huge life है उसी service को दिया गिया है और sample portal है आप देख पारें इस तरह का app है जो भी निकासी करेंगे आपका wallet 2 में balance आता है और इस पैसे को आप कभी भी settlement कर सकते हैं retailer move to bank कभी भी अपने खाते में कर सकते हैं move to bank करके भी दिखाएंगे कै settlement बोलते हैं यहाँ पर case out में click करने के बाद wallet 2 का option है wallet to bank यहनी कि wallet से account में लेने का देखिए process कितना sample है तीन click किजिएगा तो आप अपने account तक पहुँच जाईएगा उसके बाद यहाँ पर जो भी account आपने add कर रखा होगा सारे account का list दिखाई देगा total 5 account में आप settlement कर सकते है जी हाँ total आप अपना 5 account में settlement move to bank कर सकते हैं यह सुविधा देता है easy case point फिरी settlement की सुविधा देता है settlement में कोई charge नहीं कटेगा यहाँ पर देखे मैं फिलाल एमॉन डालता हूँ 500 रुपिया का करके दिखाता हूँ यहाँ पर IMPS राने देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर फास्ट नहीं बहुत फास्ट है settlement भी फास्ट है 24 घंटा settlement है कभी भी wallet का पैसा आपने खाते में आप ले सकते हैं अब आप देख पारें मैंने आपको move to bank करके दिखा दिया अभी आप हमारा wallet में 2000 रुपिया था अभी 1515 रुपिया आप देख पारें यह नहीं कि move to bank भी आ सकते हैं और एक अधिकतम बात यह है इसमें कि 3000 के ओपर 12 रुपिया कमिशन देता है जो कोई कमपणी नहीं देता है सारे कमपणी 5 रुपिया 6 रुपिया देता है तो आप EPS का अगर आधार विड्रॉल का काम करते हैं तो कुछ ऐसी कमपणी के साथ काम करें जहां पर अध एमिन यूजर होगा उसके उपर वाइट लेबल होगा ऐसा होता है यानि कि टोटल 5-6 जगा में कमिशन बढ़ जाता है एक रुपिया एक रुपिया भी गया तो 6-7 रुपिया तो ऐसे ही चला जाएगा समझ रहे हैं बात को तो यह EG किस्पैंट डिरेक्ट कमपणी ओफर कर रहा है डिरेक्ट डिर्डेलर आईडी लेके आप 12 रुपिया तक का हाइस्ट कमिशन कमा सकते हैं EG किस्पैंट के साथ जूर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि यह ओफर टाइम के लिए ही अवलेबल है 200 रुपिया में आईडी कभी भी नहीं मिलता है जो कि आईडी का प्र